हेलो दोस्तों, gadget and tech advice channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, Xiaomi ने अपने पुराने स्मार्टफोन्स को लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट के लिए सपोर्ट लॉन्च किया था और अब Xiaomi ने अपने छह लोकप्रिय डिवाइसेस के लिए भविष्य में MIUI update ना मिलने की भी घोषणा कर दी है। इन डिवाइसेस की बात करें तो ये डिवाइसेस हैं आपके Mi 2, Mi 2S, Mi 2i, Redmi Note 4G, Redmi 2, Redmi 2 Prime और Mi Note शामिल हैं। इन छह स्मार्टफोन्स को Mi U I nine update के तौर पर आखिरी स्टेबल रोम अपडेट मिलेगा। Xiaomi ने अपने एक फोरम पोस्ट के जरिए अपनी इस फैसले की पुष्टि की और बताया कि पुराने डिवाइसेस को अब कोई भी क्लोज्ड बीटा और पब्लिक बीटा वर्जन अपडेट नहीं मिलेगा। इसके अलावा इन सभी डिवाइसेस को आखिरी बीटा वर्जन के तौर पर Mi U I global beta ROM 7.11 दिया गया है। बीजिंग की कंपनी इन स्मार्टफोन्स को Mi U I nine global stable ROM normal तरीके से जारी करेगी। अपडेट को दिसंबर से जनवरी के बीच OTA के जरिए उपलब्ध कराया जाएगा। अगर आपके पुराने डिवाइसेस को अभी Mi U I nine global beta ROM update नहीं मिला है तो Xiaomi जल्द ही आपको Mi U I nine global stable ROM के लिए प्रोसेस बताएगी। दोस्तों, गौर करने वाली बात यह है कि Xiaomi के पुराने हैंडसेट्स की लिस्ट में Mi 2 और Mi 2S smartphone शामिल हैं, जिसे पाँच साल पहले 2012 में लॉन्च किया गया था। इन हैंडसेट्स में लॉन्च के समय Android 4.1 Jelly Bean based Mi U I 5.0 दिया गया था। Xiaomi ने इसी महीने Redmi Note 4, Mi Max 2 और Mi Mix 2 devices के लिए Mi U I 9 global stable ROM update जारी किया था। नए Mi U I version के लिए notification alert, split screen, animated icon, smart photo editing जैसे ऑप्शंस भी दिए गए हैं। कंपनी ने एक स्मार्ट ऐप लॉन्चर भी दिया है जिससे होम स्क्रीन से ही ऐप का पता चल जाता है। दोस्तों, ये खबर Xiaomi के उन फ़ोन यूज़र्स के लिए काफ़ी बुरी कही जा सकती है जो कि काफ़ी पुराना मॉडल यूज़ कर रहे हैं, उन्हें अब आगे कोई भी अपडेट्स नहीं मिलेंगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसी लगी हमें लाइक और कमेंट ज़रूर करें और दोस्तों हमारे channel gadget and tech toys ज़रूर सब्सक्राइब करें।